Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों सुप्रभात, 14 मई 2021 लेटेस्ट अपडेट्स के साथ दोस्तों आपके साथ सामने हैं। वैक्सीनेशन कराया होता तो इतने शिक्षक नहीं खोते। जी हाँ दोस्तों, माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मौत की हकीकत जांचने परखने दोस्तों पहुंचे और वहां पे जब पहुंचे तो उन्हें ये पता चला कि इतने प्रोफेसर्स और मेडिकल कॉलेज के जो भी स्टाफ है उनकी जान केवल इसलिए गई क्योंकि कोरोना की पहली डोज किसी ने भी दोस्तों लगवाया नहीं था। आते हैं, देखते हैं पत्र की सुर्खियों में दोस्तों क्या बात है। कोरोना संक्रमण की स्थिति की समीक्षा करने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पहुंचे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा कि एएमयू में लगातार हो रही शिक्षकों व प्रोफेसर की मौत की हकीकत जानने के लिए खुद यहां आया हूं। पता चला कि जो भी मौतें यहां हुई हैं उनमें से अधिकांश ने कोरोना संक्रमण से बचने के लिए टीके की पहली खुराक नहीं ली थी। या टीका लगवाया होता तो हम इतने शिक्षकों और प्रोफेसरों को नहीं खोते। इसलिए टीकाकरण कार्यक्रम से जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है। उन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से सभी समुदायों के लोगों को टीकाकरण में आने का संदेश दिया। माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ बृहस्पतिवार को संक्रमण की समीक्षा करने और एएमयू के जेएन मेडिकल कॉलेज में मरीजों के उपचार की स्थिति की जानकारी करने के लिए अलीगढ़ आए थे। पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि उन्हें लगातार खबरें मिल रही थी कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय और जेएन मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर और शिक्षकों की कोरोना संक्रमण से मौत हो रही है। यहां पर जब इस संबंध में कुलपति प्रोफेसर तारिक मंसूर से बातचीत हुई तो उन्होंने स्पष्ट किया कि कुल 16 शिक्षकों की मौत कोरोना वायरस संक्रमण से हुई है। इनमें से 10 की मौत मेडिकल कॉलेज में हुई है, जबकि 4 की अन्य जगहों पर हुई। इस तरह उन्होंने जो सूचना मिल रही थी वह ठीक नहीं थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बृहस्पतिवार को मथुरा पहुंचे तो जिला अस्पताल के कोविड वार्ड का निरीक्षण किया। अस्पताल में प्रवेश करने से पहले उनके हाथ धुलवाए गए। सीएम ने पीपीई किट न पहनकर हैंड कैप, फेस शील्ड और मास्क लगाया। उन्होंने व्यवस्थाएं देखने के बाद कोरोना संक्रमित मरीज प्रमोद शर्मा और उनकी पत्नी से बातचीत किया। समय पर दवाएं मिलने से लेकर डॉक्टरों के व्यवहार पर सवाल किए। उन्होंने मरीजों का हौसला बढ़ाते हुए कहा कि सरकार हर मरीज का ध्यान रख रही है। सीएम के साथ ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा भी थे। तो दोस्तों बड़ी बात है, वैक्सीनेशन का संदेश माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने दिया है। अब ज़रूरी इस बात की है कि वैक्सीनेशन की पर्याप्त डोजेस हों और बहुत ही सहजता सुगमता के साथ पब्लिक को वैक्सीन वैक्सीनाइज किया जाए, यानी वैक्सीनेशन की डोज पहली और दूसरी जो भी खुराक है दोस्तों उसे दिया जाए। इसकी भी कारगर योजना दोस्तों बननी चाहिए। किसी भी जो पर्सन है, कोई भी व्यक्ति है, उसे किसी भी प्रकार की समस्या ना आए, क्योंकि जन आंदोलन दोस्तों वैक्सीन तभी बनेगा जब किसी भी प्रकार की समस्याएँ दोस्तों ना आए। आगे चलते हैं। सत्तानबे हजार पदों के लिए विज्ञापन जारी करने की मांग हो गई है। जी हाँ दोस्तों, प्राथमिक विद्यालयों में खाली सत्तानबे हजार शिक्षक पदों को भरने के लिए सोशल मीडिया चलाए जा रहे अभियान का युवा मंच ने समर्थन किया। युवा मंच माननीय मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर उनसे प्राथमिक विद्यालयों में खाली पदों को भरने के लिए विज्ञापन जारी करने की मांग कर रहा है। यूपीपीएससी प्री स्थगित होने के बाद मेंस भी तय समय पर होना मुश्किल। प्रारंभिक परीक्षा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने दोस्तों टाल दिया है। कोरोना संक्रमण को मद्देनजर रखते हुए ये परीक्षाएँ टाली गई हैं। अब मेंस भी ससमय हो, इस पे भी संशय दोस्तों बना है। शिक्षकों की समस्याओं से अनजान बना शिक्षा विभाग। दोस्तों बात करते हैं संवाद न्यूज एजेंसी प्रतापगढ़ से। शिक्षकों की छह सूत्री मांगों को लेकर बृहस्पतिवार को माध्यमिक शिक्षक संघ के पदाधिकारियों ने जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपा। शिक्षकों की समस्याओं से अवगत कराते हुए मांगों पर जोर दिया गया। डीआईओएस की कार्यशैली पर भी सवाल उठाए गए। पदाधिकारियों ने कहा, कई बार शिक्षकों की समस्याओं से अवगत कराया जा चुका है, पर मगर ध्यान नहीं दिया गया। माध्यमिक शिक्षक संघ के जिला अध्यक्ष श्री त्रिलोचन सिंह ने कहा कि अभी तक बोर्ड परीक्षा 2018-19 में कापियों का मूल्यांकन करने वाले शिक्षकों को पारिश्रमिक नहीं दिया गया। कोरोना काल में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में माध्यमिक शिक्षकों ने अपने कर्तव्य का निर्वहन किया। कई शिक्षकों की जान चली गई, उन्हें सहायता धनराशि मिलनी चाहिए। अभी तक मार्च व अप्रैल का वेतन शिक्षकों को नहीं मिला है। सेवानिवृत्त प्रधानाचार्य व शिक्षकों की पेंशन व जीपीएफ आज लंबित है। मान्यता प्राप्त वित्तविहीन शिक्षकों को पिछले एक साल से अब तक वेतन भुगतान नहीं हो सका है। इस अवसर पर जिला मंत्री प्रभात पांडे, राजेंद्र बहादुर सिंह, डॉक्टर रामचंद्र मिश्र, जयप्रकाश आदि मौजूद रहे। स्थगित हो टीजीटी पीजीटी का आवेदन। दोस्तों 15 मई है अंतिम तिथि और 17 तक लॉकडाउन, साइबर कैफे में लटक रहा ताला। ऐसी स्थिति में टीजीटी पीजीटी का जो आवेदन हो रहा है दोस्तों, अभ्यर्थियों ने मांग किया है कि इसे स्थगित किया जाए। निजी स्कूलों में मुफ्त में पढ़ने को राजी नहीं है 1400 बच्चे। दोस्तों पिछले वर्ष सभी चरणों में कुल 2400 अभ्यर्थियों का चयन हुआ, जबकि प्रवेश 2000 अभ्यर्थियों ने लिया। अब ये कोरोना महामारी आ गई है और कोरोना महामारी की पहली लहर में जिले के निजी स्कूलों में मुफ्त प्रवेश के लिए चयनित जरूरतमंदों के 1400 बच्चों ने प्रवेश लेने से ही इनकार कर दिया। उन्हें केवल बेसिक शिक्षा विभाग से जारी आवंटन पत्र को लेकर संबंधित प्राइवेट स्कूल में दोस्तों जाना था, जिसके बाद आठवीं तक की पढ़ाई और कॉपी किताब का खर्चा सरकार की ओर से उठाया जाना था। मगर महामारी के खौफ से चौदह सौ आवेदकों ने चुने जाने के बाद भी प्रवेश नहीं लिया। शिक्षा का अधिकार अधिनियम आरटीई के तहत पिछले वर्ष आरटीई के तहत सभी चरणों में कुल चौंतीस सौ अभ्यर्थियों का चयन हुआ था, जबकि प्रवेश प्रक्रिया 2000 अभ्यर्थियों ने ही पूरी की थी। इस अधिनियम के तहत निजी स्कूलों की 25 परसेंट सीटों पर कक्षा एक से पूर्व प्राथमिक कक्षाओं में आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों का प्रवेश लेना होता है। इन बच्चों की पढ़ाई का खर्च शासन की ओर से स्कूलों के खातों में भेज दिया जाता है। वहीं कॉपी किताब के लिए पाँच हजार रुपये अभिभावकों खातों में प्रेषित किए जाते हैं। आरटीई के तहत प्रवेश के लिए तीन चरणों में ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जाते हैं। दस्तावेजों के सत्यापन के बाद लॉटरी के माध्यम से हर विद्यार्थियों को उनके वार्ड में मौजूद निजी स्कूल का शासन स्तर से आवंटन होता है। तो दोस्तों ये अभी 10 जून तक कर सकते हैं आवेदन। दूसरे चरण के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों के निजी स्कूलों में होने वाले दूसरे चरण के लिए निःशुल्क प्रवेश की आवेदन समय सीमा बढ़ाकर 10 जून तक कर दी गई है। पहले 25 अप्रैल तक आखिरी तिथि थी, जिसके लिए 1801 लोगों ने आवेदन किया था। नए कार्यक्रम के मुताबिक 11 और 12 जून को दस्तावेजों का सत्यापन बेसिक शिक्षा विभाग की ओर से कराया जाएगा। 13 जून को लॉटरी के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन होगा। 30 जून तक चयनित विद्यालयों में प्रवेश प्रक्रिया को पूरा करने का समय है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट्स आपको कैसा लगा? यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें, अपने जैसे दोस्तों के बीच में शेयर करें। लेकिन अगर आप educational insight by Ajay P Dubey नामक चैनल पर नए पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.